Hello students, today we are going to learn mathematics subject part 2 and our sixth lesson is circle. Practice set 6.1 is already completed. So let's start practice set 6.2. Practice set start करने से पहले हमें दो थ्योरम समझने होंगे। फ़र्स्ट थ्योरम क्या दिया है देखिए, congruent chords of a circle are equidistance from the centre of the circle. क्या दिया है कि अगर एक सर्कल में अगर कॉर्ड, ये कॉर्ड है A B and D C या सी डी, ये दोनों कॉर्ड अगर इक्वल है तो फिर ये सेंटर से जो इनका डिस्टेंस है ये वाला, ये भी इक्वल होगा। ऐसे कौन कहता है? थ्योरम। देखिए यहाँ पे देखते हैं हम, सपोज ये एक सर्कल है, ओके, इस सर्कल का A B and C D ये दोनों क्या है? कॉर्ड है, ओके। तो अगर A B and C D, theorem क्या कहता है, A B and C D अगर इक्वल है, A B equal C D, तो फिर ऑटोमेटिकली ये ओ एम ये distance, okay, and O N ये डिस्टेंस, ये दोनों भी इक्वल ही होंगे और ये दोनों यहाँ पे परपेंडिकुलर होंगे, ओके। सो ये थ्योरम कहता है कि ये दोनों परपेंडिकुलर होंगे और ये इक्वल होंगे। अगर कॉर्ड इक्वल है तो सेंटर से इन दोनों का जो डिस्टेंस है वो इक्वल होगा, ओके। सेकेंड थ्योरम है the chord of a circle equidistance from a centre of a circle are congruent. Second में उल्टा दिया है, सेकेंड में क्या दिया है, अगर यहाँ से सेंटर से इक्विडिस्टेंस पे जो मेजरमेंट है वो अगर इक्वल है और यहाँ पे परपेंडिकुलर है, ओके, इक्वल है तो परपेंडिकुलर होगा ही, ओके, अगर इक्वल है तो फिर वहां पे बने हुए जो कॉर्ड है वो भी इक्वल ही होंगे, ओके। जैसे यहाँ पे दिया था कॉर्ड इक्वल है तो ये डिस्टेंस इक्वल होगा, तो यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ पे उल्टा दिया है, यहाँ पे दिया है कि ये डिस्टेंस इक्वल है तो कॉर्ड इक्वल होगा, दोनों भी एक ही है। देखिए यहाँ पे उन्होंने क्या दिया है, if O M is equal O N, अगर ये O M and O N ये इक्वल है तो automatically A B and C D ये दोनों कॉर्ड है ये भी इक्वल होंगे, ओके। बस यही थ्योरम में कहा है। फर्स्ट थ्योरम में क्या कहा है कि ए, ये कॉर्ड अगर इक्वल है तो डिस्टेंस इक्वल होगा, और सेकंड थ्योरम में क्या कहा है कि ये डिस्टेंस इक्वल है तो ये कॉर्ड इक्वल होंगे। बस इतना ही आपको इस practice set में सीखना है, ओके। इसके अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया है, radius of a circle is 10 centimetre. एक सर्कल है, उसका रेडियस, तो रेडियस कहाँ से होता है, यहाँ से, ओके। तो उसका रेडियस, रेडियस क्या है, 10 centimetre. There are two chords of length, दो जो कॉर्ड है उसके, उसकी लेंथ कितनी है, 16 सेंटीमीटर, ओके। दोनों भी 16 सेंटीमीटर। ये कॉर्ड जो ए बी है वो भी 16 सेंटीमीटर और जो सी डी है वो भी 16 सेंटीमीटर ही होगा, ओके। फिर what will be the distance of this chord from the centre of the circle. आपको क्या पूछा है यहाँ पे, उन्होंने फर्स्ट रेडियस दिया है, तो रेडियस कौन सा होगा, ये रेडियस नहीं होगा, क्योंकि ये रेडियस क्यों नहीं होगा, क्योंकि सेंटर से ये पॉइंट निकला। रेडियस किसे कहते हैं, सर्कल के सेंटर से एंड तक, ओके, ये सर्कल के पॉइंट के एंड तक जो लाइन बनी हुई होती है उसे रेडियस कहते हैं। लेकिन ये एंड तक है क्या नहीं, ये कॉर्ड को टच हुई है, तो एंड तक आपको लाइन बनानी पड़ेगी। इसलिए हमने क्या किया, ओ से ए, ये जो ए बी लाइन है वहां पे एक लाइन डाली, ओके, यहाँ पे लाइन बनाई, तो यहाँ पे क्या बना, एक ट्रायंगल बना, ओके। तो ये जो ए ओ, ये जो है, ये क्या हुआ, 10 सेंटीमीटर है, ऐसे वो कहते हैं, ओके। तो ये रेडियस हुआ, ये रेडियस कितना है, 10 सेंटीमीटर। अभी हमें क्या निकालना है, ये डिस्टेंस निकालना है। तो हमने थ्योरम में क्या सीखा है कि अगर ये कॉर्ड इक्वल है, अगर ये कॉर्ड इक्वल है तो फिर ये डिस्टेंस भी दोनों इक्वल ही होंगे। हमें ए, ये जो डिस्टेंस है, देखिए ओ एम, इसे हम एम नाम देते हैं, ओके, ओ एम और इसे एन। तो ओ एम अगर हमने निकाला तो ओ एम और ओ एन सेम ही होंगे, ओके। तो ओ एम हम कैसे निकालेंगे, यहाँ पे देखिए एक ट्रायंगल बना है, यहाँ पे परपेंडिकुलर है, इसका मतलब ये 90 डिग्री है और 90 डिग्री के सामने का जो होता है ओ लाइन, मतलब ये ओ ए, ये क्या होगा, हाइपोटेनस होगा। तो यहाँ पे हम पाइथागोरस थ्योरम यूज कर सकते हैं। practice set 6.1 में हमने पाइथागोरस थ्योरम से क्वेश्चन सॉल्व किए, सेम उसी तरीके से हमें इसे सॉल्व करना है, ओके। यहाँ पे हमें गिवन में क्या दिया है वो लिखते हैं, क्या दिया है, एक सर्कल दिया है, तो हम यहाँ पे लिखते हैं इन अ सर्कल, सर्कल में सेंटर क्या दिया है, ओ, तो with centre O, okay. Next radius उन्होंने कहा है कि 10 सेंटीमीटर है, क्वेश्चन में दिया है, तो हम यहाँ पे लिखते हैं रेडियस कौन सा है, रेडियस ओ ए, ओके। तो यहाँ पे लिखते हैं O A is equal to 10 centimetre. फिर क्या दिया है उन्होंने, कॉर्ड दिए तो कॉर्ड दोनों इक्वल कहा है, ओके, दो, दोनों कॉर्ड्स 16 सेंटीमीटर है, तो यहाँ पे हम लिखते हैं कॉर्ड कौन सा है? A B equal C D. Okay, ये दोनों इक्वल है, कितने दिए हैं? 16 सेंटीमीटर। ओके, नेक्स्ट और क्या दिया है? और दिया है ये जो ओ एम है, ओके, ये ए बी को क्या है? परपेंडिकुलर है। देखिए यहाँ पे क्या दिया है, distance of this chord from a centre, this chord from a centre of a circle. ये जो कॉर्ड है ये कहाँ पे बन, ये जो, अ, सेंटर से निकला हुआ एक लाइन है, ओके, वो कहाँ पे है? इस कॉर्ड पे है। तो इसका मतलब क्या दिया है उन्होंने कि ओ एम क्या है? ओ एम, ये लाइन कौन सी है? ओ एम, ये क्या है? परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर है यहाँ पे देखिए 90 डिग्री बन रहा है ए बी को। ओके, कॉर्ड कौन सी है? ए बी। तो इतना उन्होंने क्वेश्चन में दिया। और यहाँ पे देखिए सी डी को कौन सा परपेंडिकुलर है? ये ओ एन, तो यहाँ पे लिखते हैं और O N perpendicular C D. O N जो है ये भी परपेंडिकुलर है सी डी पे, सीधी लाइन है, इसका मतलब इसे क्या कहते हैं? परपेंडिकुलर। तो यहाँ पे हम 90 डिग्री बना सकते हैं। ओके, फिर हमें फाइंड क्या करना है, अभी निकालना क्या है? तो यहाँ पे from the centre distance of this chord. Okay, तो यहाँ पे हम लिखते हैं फाइंड, क्या फाइंड करना है? डिस्टेंस फाइंड करना है। ओके, तो distance of this chord from centre. Okay, और कॉर्ड कौन से हैं? सेंटर, अ, ये सेंटर से ये जो लाइन बने वो कौन से हैं? O M and O N. तो हमें क्या निकालना है? ओ एम और O N, O M and O N, ये जो डिस्टेंस है ये हमें फाइंड करना है। ओके, अभी हम सॉल्यूशन लिखते हैं। चलिए अभी क्या फाइंड करना है हमें, फर्स्ट हम फाइंड करेंगे। देखिए हमें यहाँ पे कहा है कि ओ एम ये परपेंडिकुलर है ए बी को। ओके, अगर ये ओ एम ए बी को परपेंडिकुलर है, इसका मतलब ये ओ एम की वजह से ए बी के दो सेम पार्ट बनेंगे, यानी ये जो पार्ट है, ओके, ये क्या होगा? हाफ होगा। यहाँ पे एम है ना, तो ये ए एम ये क्या होगा? ए बी का हाफ होगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं, यहाँ पे 1 नंबर देते हैं, O M perpendicular A B, अगर ओ एम परपेंडिकुलर है ए बी को तो फिर क्या होगा, A M is equal to half A B. देखिए ये परपेंडिकुलर है तो फिर ए एम ये क्या होगा, हाफ होगा ए बी के। ओके, देखिए ये लाइन हाफ बनाता है ना, ये आधा ये आधा, तो ये हाफ होगा। तो फिर हम यहाँ पे लिखते हैं हाफ ए बी का मेजरमेंट कितना दिया है उन्होंने, देखिए A B and C D 16 है, तो फिर मल्टीप्लाई हम 16 करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन। ओके, तो आंसर कितना आया, 8 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे, अ, रीज़न भी लिखना होगा। यहाँ पे रीज़न क्या लिखेंगे, फर्स्ट तो यहाँ पे लिखते हैं गिवन, ये हमें गिवन में दिया है कि ओ एम क्या है, परपेंडिकुलर है ए बी को। फिर यहाँ पे हमारा जो 6.1 में हमने, अ, थ्योरम हम लिखते थे वही लिखेंगे। क्या लिखेंगे, perpendicular from centre of a circle to chord bisect the chord. Okay, याद है आपको, वही हम थ्योरम रिपीट करते थे। तो यहाँ पे लिखते हैं perpendicular from centre of circle to chord bisect the chord. Chord. Okay, so इस तरीके से आपको ये रीजन बाय ही करना है, ये बार-बार हमें यूज करना है। तो यहाँ पे देखिए अगर हमारा ए एम 8 सेंटीमीटर आया, इसका मतलब पहले हम यही लिखते हैं, ए एम 8 सेंटीमीटर आया, ओके, ए एम 8 सेंटीमीटर, इसका मतलब ऑटोमेटिकली एम बी भी क्या होगा, 8 ही होगा, लेकिन वो लिखने की ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ पे लिखते हैं A M is equal to 8 centimetre. Okay, और यहाँ पे हम नंबर 1 लिखते हैं। अभी हमें ये जो ट्रायंगल है उसे देखना है, ये ट्रायंगल 90 डिग्री का है तो फिर ये हाइपोटेनस है, तो ये पाइथागोरस थ्योरम यूज करके इसे हम सॉल्व करेंगे। तो सेकेंड हम क्या करेंगे, ट्रायंगल कौन सा है, ओ एम ए। ओके, तो यहाँ पे लिखते हैं in triangle O M A. Okay, इसमें क्या दिया है, ओ एम फर्स्ट हमें दिया है कि ओ एम ये क्या है, परपेंडिकुलर है ए बी को, ये यहाँ पे हमने प्रूव भी कर दिया। ओके, अगर ओ एम ए बी को परपेंडिकुलर है, गिवन में दिया था, तो फिर ये ट्रायंगल बनता है और हाइपोटेनस क्या है, ओ ए है, तो O A square is equal to O M square plus A M square. Pythagoras theorem क्या कहता है कि हाइपोटेनस का स्क्वायर ये इन दोनों के बचे हुए लाइन के स्क्वायर के बराबर होता है, प्लस के बराबर होता है। ओके, और यहाँ पे रीजन क्या लिखेंगे, Pythagoras theorem. Okay, Pythagoras theorem के अकॉर्डिंग ये हम करेंगे। अभी यहाँ पे देखिए ओ ए कितना है, टेन, तो टेन का स्क्वायर। ओ एम कितना है, ओ एम हमें निकालना है, ओ एम निकाला नहीं है, तो ओ एम स्क्वायर प्लस ये ए एम हमने निकाला एट सेंटीमीटर, तो एट का स्क्वायर, टेन का स्क्वायर टेन टेन जा हंड्रेड, ओ एम स्क्वायर वैसे के वैसे प्लस एट एट जा सिक्सटी फोर। अभी यहाँ पे हंड्रेड, ये जो सिक्सटी फोर है इज इक्वल टू को क्रॉस करेगा, इस साइड में आएगा तो माइनस होगा क्योंकि वो प्लस है। ओके, बचा क्या यहाँ पे ओ एम स्क्वायर, हंड्रेड में से सिक्सटी फोर माइनस करोगे तो कितने बचेंगे, thirty six is equal to O M square. अभी हमें ओ एम स्क्वायर निकालना है क्या, नहीं, हमें क्या निकालना है, ओ एम निकालना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे O M is equal to square root में थर्टी सिक्स, ये उल्टा लिखा तो भी चलेगा। ओके, इसका मतलब यही है। फिर स्क्वायर रूट में जो थर्टी सिक्स है, इसका मतलब क्या कि हमें थर्टी सिक्स का थर्टी सिक्स किसका स्क्वायर है, इसका स्क्वायर रूट निकालना है। तो थर्टी सिक्स किसका स्क्वायर है, सिक्स का, सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स। ओके, तो ओ एम कितना मिला, सिक्स सेंटीमीटर। इसे हम नंबर टू देते हैं। चाहिए तो इसे ब्रैकेट डालो ताकि जल्दी से हाईलाइट हो। ओके, अभी हमें क्या प्रूव करना है, देखिए यहाँ पे हमने ए एम निकाला, यहाँ पे ओ एम निकाला। अभी ओ एम निकाला, यहाँ पे देखिए ओ एम निकाला, ओ एम कितना है, सिक्स सेंटीमीटर। और ओ एम थ्योरम क्या कहता है हमारा, O M and O N ये इक्वल है, इक्विडिस्टेंस पे है, तो फिर ओ एन भी कितना होगा, सिक्स सेंटीमीटर होगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं, यहाँ पे थर्ड नंबर डालते हैं, अल्सो ओ एन थ्योरम क्या कहता है कि O N equal O M, O N and O M ये इक्वल है, ऐसा कौन कहता है, थ्योरम। कौन सा थ्योरम, तो जो अभी हमने देखा बुक में क्या है, congruent, congruent chord of a circle are equal are equidistant from center. Okay, so यहाँ पे ये रीजन बाय ही करना है, क्या है, congruent chord of a circle are equidistance from centre. ये स-, जो थ्योरम है आपके बुक में ऑलरेडी दिया है, मैंने अभी अभी आपको दिखाया था। क्या है देखिए, congruent chord of circle are equidistance from a centre, ये आपको लिखना ही पड़ेगा। ओके, तो इस थ्योरम के अकॉर्डिंग हमने ये सॉल्व कर दिया। ओके, तो फिर यहाँ पे O N equal O M, तो फिर ओ एन कितना होगा, ओ एन भी सिक्स सेंटीमीटर ही होगा। ओके, तो ये कहाँ से लिखा, यहाँ पे लिखते हैं from to, from to. Okay, और यहाँ पे लास्ट में आंसर क्या लिखेंगे, लास्ट में लिखेंगे the distance of the chord from the centre of the circle is sixty, uh, six centimetre. कितना आया, सिक्स सेंटीमीटर। तो देयरफॉर यहाँ पे लिखते हैं therefore the distance of, of the chords from the center of the circle is 6 centimeter. Okay, so इस तरीके से आपका ये फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट होता है। देखिए हमने क्या किया, यहाँ पे हमें फर्स्ट क्वेश्चन में सर्कल दिया नहीं है, लेकिन हमें बनाने के लिए कहा है। क्वेश्चन में दिया है radius of a circle is 10 centimetre. हमने सर्कल बनाया, उसका रेडियस बनाया, ओके, ओ ए बनाया। फिर देयर आर टू कॉर्ड्स, दो कॉर्ड्स है A B and C D, उनका लेंथ है 16 सेंटीमीटर दोनों का। फिर उन्होंने कहा, क्या कहा है कि what will be the distance of this chord from the centre of the circle. Centre से, सेंटर पॉइंट से दोनों कॉर्ड का डिस्टेंस देखिए। तो दोनों कॉर्ड पे हमने क्या दिया, यहाँ पे परपेंडिकुलर लाइंस बनाए, ओके, परपेंडिकुलर लाइंस क्या करता है, इस कॉर्ड के दो पार्ट बनाता है। ओके, तो फिर हमने क्या किया, फर्स्ट दो पार्ट बनाता है, इसका मतलब ए बी का ए एम क्या होगा, हाफ होगा, वो हाफ हमने निकाला, कितना निकाला, एट सेंटीमीटर। फिर ये ट्रायंगल जो है इसका हमने पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग ये जो बची हुई लाइन थी, ओके, ये ओ एम ये निकाला। और अगर थ्योरम कहता है कि ओ एम सिक्स है तो फिर ओ एन भी सिक्स सेंटीमीटर ही होगा, क्योंकि थ्योरम कहता है कि ये दोनों इक्वल है। ओके, तो इस तरीके से आपका क्वेश्चन सॉल्व होता है। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया है, in a circle with radius thirteen centimetre. Same question है, देखिए सर्कल, एक सर्कल है, रेडियस कितना दिया है, थर्टीन सेंटीमीटर। अभी यहाँ पे हमने ये सर्कल बनाया, इसमें रेडियस, रेडियस कहाँ से होता है, सेंटर पॉइंट से ये जो सर्कल का एंड पॉइंट है यहाँ तक, ये बीच में बना हुआ रेडियस नहीं होता है। कॉर्ड पे ये आते हैं ना, ये कॉर्ड है, कॉर्ड को टच नहीं करते हैं, रेडियस सेंटर पॉइंट से एंड पॉइंट तक होता है। तो ये जो है ये ओ ए, ये क्या होगा, ये होगा थर्टीन सेंटीमीटर। ओके, फिर there are two chords of, sorry sorry ये नीचे का क्वेश्चन है, two equal chords are at, at a distance of five centimetre from the centre. देखिए क्या दिया है कि इक्वल डिस्टेंस है, किसका इक्वल डिस्टेंस है, सेंटर पॉइंट से कॉर्ड तक जो लाइन बने हैं वो, मतलब यहाँ से ये ओ एम, ये ओ एम जो है ये कितना है, फाइव सेंटीमीटर। तो दो लाइन बनी है, क्या कहा है, कॉर्ड दोनों साइड में कॉर्ड पे दो लाइन बने हैं। यहाँ पे देखिए टू इक्वल कॉर्ड, दो इक्वल कॉर्ड जो है उस पे क्या बने हैं, लाइंस बने हैं। तो फिर ये O M and O N ये क्या होंगे, दोनों भी फाइव फाइव सेंटीमीटर है, ये कहा है। ओके, और हमें फाइंड क्या करना है, from the centre find the length of chord. ये जो कॉर्ड के जो लेंथ है ये हमें फाइंड करनी है। तो हम गिवन लिखते हैं, गिवन में हमें क्या दिया है कि एक सर्कल है। ओके, तो हम लिखते हैं in a circle with centre कौन सा है, ओ। यहाँ पे लिखते हैं सेंटर ओ। ओके, रेडियस दिया है ओ ए, तो यहाँ पे लिखते हैं radius O A is equal to thirteen centimetre. फिर कॉर्ड दिया है, कॉर्ड कौन से है, A B and C D, ये इक्वल दिया है ऑलरेडी, तो यहाँ पे कॉर्ड A B equal C D, फिर ओ एम ये जो है O M and O N ये फाइव सेंटीमीटर दिया है। O M equal O N is equal to five centimetre already दिया है। हमें क्या आ, और क्या दिया है? ओ एम क्या है? ओ एम ये ए बी को परपेंडिकुलर है और ओ एन सी डी को परपेंडिकुलर है। तो O M perpendicular A B and O N perpendicular C D. Okay, ये जो इंफॉर्मेशन है ये क्वेश्चन में दी है। अभी हमें फाइंड क्या करना है, तो यहाँ पे लिखते हैं फाइंड। क्या फाइंड करना है? लेंथ फाइंड करने हैं दोनों भी कॉर्ड के। ओके, तो यहाँ पे लिखते हैं लेंथ ऑफ द कॉर्ड। कौन से कॉर्ड है? A B and C D. Okay, इन दोनों के लेंथ फाइंड करने हैं। अभी सॉल्यूशन लिखते हैं हम। सॉल्यूशन में देखिए यहाँ पे अगर ये इक्वल है, ये फाइव सेंटीमीटर है, ये थर्टीन सेंटीमीटर है, तो हमें ए एम निकालना होगा। ओके, पाइथागोरस थ्योरम से हम निकाल सकते हैं। यहाँ पे ओ एम है फाइव सेंटीमीटर, ओ ए है थर्टीन सेंटीमीटर, तो ओ एम हमें मिल सकता है पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग। तो हम ये जो ट्रायंगल है वो देखते हैं, कौन सा ट्रायंगल है? ओ एम ए। तो यहाँ पे लिखते हैं in triangle O M A. इसमें ऑलरेडी दिया है कि ओ एम ये परपेंडिकुलर है ए बी को, ये लिखना ज़रूरी है। तो फिर ये परपेंडिकुलर है तभी ये राइट एंगल ट्रायंगल बन सकता है। ओके, इसीलिए ये लिखना ज़रूरी है। तो तो फिर क्या होगा, O A square is equal to O M square plus A M square. किसके अकॉर्डिंग? बाय पाइथागोरस थ्योरम। तो यहाँ पे लिखते हैं पाइथागोरस थ्योरम। ओके, इसके अकॉर्डिंग हमने ये लिखा। अभी यहाँ पे ओ ए कितना है, ओ ए दिया है थर्टीन सेंटीमीटर, ओ एम दिया है फाइव सेंटीमीटर, प्लस हमें ए एम निकालना है। ओके, तो यहाँ पे थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है, थर्टीन थर्टीन जा one sixty nine is equal to five five जा twenty five plus A M square. यहाँ पे one sixty nine, twenty five is equal to को क्रॉस करेगा, इस साइड में लेंगे तो माइनस होगा, यहाँ पे बचेगा क्या, ए एम स्क्वायर। अभी यहाँ पे वन सिक्सटी नाइन से अगर ट्वेंटी फाइव माइनस करोगे तो कितने बचेंगे? One forty four is equal to A M square. अभी हमें ए एम स्क्वायर निकालना है तो हम यहाँ पे इसका स्क्वायर हटाएँगे तो इससे स्क्वायर रूट आएगा, तो ये A M is equal to square root में वन फोर्टी फोर। इसका स्क्वायर हट, अगर हटाना है तो फिर यहाँ पे स्क्वायर रूट आएगा, ओके। ये स्क्वायर रूट गायब होगा तो यहाँ पे स्क्वायर रूट बनेगा और A M is equal to one forty four किसका स्क्वायर है? ट्वेल्व ट्वेल्व जा वन फोर्टी फोर। तो यहाँ पे ट्वेल्व का स्क्वायर क्या होता है, देखिए ट्वेल्व मल्टीप्लाई ट्वेल्व करके देखिए क्या होगा, वन फोर्टी फोर, ओके। तो फिर ए एम कितना हुआ, ट्वेल्व सेंटीमीटर, ओके। तो हमारा फर्स्ट आंसर निकल गया, इसे हम नंबर वन देते हैं। ये जो ए एम है ये आया हमारा ट्वेल्व सेंटीमीटर। अभी हमें पता है कि ये अगर परपेंडिकुलर है इस कॉर्ड पे तो फिर ए एम और एम बी ये क्या होंगे, दोनों इक्वल होंगे, क्योंकि ये हाफ होता है ना, ये ओ एम, ये जो लाइन है अगर परपेंडिकुलर है तो फिर ए बी का ए एम क्या है, हाफ है। अगर ये ट्वेल्व है, हाफ है तो ये दोनों इक्वल है। अगर ये ट्वेल्व है तो एम बी भी क्या होगा, ट्वेल्व होगा, और पूरा ए बी कितना होगा, ट्वेंटी फोर होगा, ओके। तो फिर यहाँ पे हम लिखते हैं नाउ हमें पता है कि ए बी, ये जो ए बी है, ये कॉर्ड जो है ए बी, ये क्या है, ए एम, ये दो मिला के, दो लाइंस मिला के पूरी लाइन बनती है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं A B is equal to two A M, okay. और इसे रीजन क्या लिखेंगे, वही हमारा फर्स्ट वाला perpendicular from centre of circle to chord bisect the chord. ये बहुत बार रिपीट होने वाला है, ओके। ये जो फॉर, अ, ये जो थ्योरम है ये आपको रीजन में लिखना ही पड़ेगा, ये बहुत बार रिपीट होगा, इसलिए आपको इसे बाहर ही करना है, ओके। फिर यहाँ पे इसे सॉल्व करेंगे, ए बी निकालना है टू, ए एम कितना निकाला ट्वेल्व, ओके। तो A B is equal to कितना हुआ, A B is equal to twelve to जा ट्वेंटी फोर, ओके। और ये कहाँ से लिखा, ये लिखते हैं हम फ्रॉम वन से। फ्रॉम वन में ट्वेल्व दिया है ना ए एम, इसीलिए हमने यहाँ पे ट्वेल्व लिखा। और यहाँ पे ए बी कितना आया? ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। तो ये हमारा सेकेंड आंसर मिला। तो यहाँ पे लिखते हैं नंबर टू। ओके, अभी यहाँ पे ए बी मिला हमें, ए बी मिला ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, लेकिन ये ए बी क्या है? कॉर्ड है, और सी डी भी क्या है? कॉर्ड है। तो फिर थ्योरम क्या कहता है कि ए बी और सी डी ये क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। तो फिर यहाँ पे लिखते हैं अल्सो, यहाँ पे लिखते हैं chord C D equal chord A B. Chord C D और ए बी ये क्या है? इक्वल है, गिवन में भी दिया है। ओके, तो फिर chord C D is equal to भी कितना होगा? ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। ये कहाँ से लिखा? फ्रॉम टू से। तो यहाँ पे लिखते हैं फ्रॉम टू से। ओके, और लास्ट में हम आंसर लिखते हैं therefore the length, lengths of two chord are twenty four centimetre each. हर एक कॉर्ड कितने सेंटीमीटर का होगा? ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर का होगा। ओके, सो इस तरीके से हमारा सेकेंड क्वेश्चन कंप्लीट होता है। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया है। Segment P M and segment P N, segment P M and P N are congruent chords of a circle with centre C. Show that the ray P C is the bisect of angle N P M. देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा ये अलग है, दो क्वेश्चन, अ, अलग थे इससे। ओके, उन्होंने क्या दिया, एक सर्कल दिया है। देखिए यहाँ पे डायग्राम बनाया है, इसमें हम समझते हैं पहले। देखिए यहाँ पे क्या दिया है कि सेगमेंट पी एम, पहले तो एक सर्कल बनाना है, फिर यहाँ पे segment P M and P N, ये पी एम एंड ये पी एन, ये जो दोनों है ये क्या है, आर कॉन्ग्रेंट कॉर्ड्स, ये दोनों कॉर्ड्स है। ओके, तो P N and P M, ये एम है और ये एन है, P M and P N ये दोनों क्या है, एक ही सर्कल के कॉर्ड है और दोनों भी क्या है, कॉन्ग्रेंट है। ओके, और क्या दिया है? Of a circle with centre C. इसका सेंटर जो है सर्कल का वो क्या है? सी है। ओके, तो ये सी है। Show that the ray PC, यहाँ पे रे एक बनाना है आपको, पीसी ये रे बनाया है। Okay, is the bisect of angle NPM. Angle अभी यहाँ पे देखिए ये जो ये कॉर्ड है ये कहाँ पे, ये जो सेंटर है इसमें मिलते हैं। Chord a circle with the centre, ये जो दोनों कॉर्ड है ओके, ये सेंटर पॉइंट से मिलते हैं। तो यहाँ पे हमने इस, इसे कंस्ट्रक्ट किया और ये लाइन बनाई है डॉट डॉट वाली। ओके, तो ये सेंटर पॉइंट में एम सी ये जो लाइन है ये बनी और सेंटर पॉइंट से इसे मैच किया तो सी एन ये लाइन बनी। ओके, फिर पी सी ये अगर रे है तो फिर angle N P M, angle N P M, okay, ये जो है ये मेजरमेंट हमें निकालना है। ओके, अगर आप इसे ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे देखने से हमें समझ में आता है कि यहाँ पे देखिए ये एक सर्कल बना है, ये जो है एक सर्कल है, सॉरी ये जो एक है ये ट्रायंगल है और ये भी यहाँ पे हम देखिए मैं बताती हूँ पी सी एम, देखिए पी सी एम ये एक ट्रायंगल है और दूसरा ट्रायंगल यहाँ पे पी सी एन ये ट्रायंगल। ओके, ये दोनों भी ट्रायंगल है और सेम है। देखिए यहाँ पे ये जो लाइन है अगर ये कॉर्ड सेम है तो ये दोनों इक्वल होंगे। ये पी एम क्वेश्चन में दिया है P M and P N, ये दोनों कॉर्ड है तो कॉर्ड क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, तो ये दोनों इक्वल हुए। फिर सेंटर पॉइंट से हमने यहाँ पे रेडियस बनाए हैं, इसको, इसे मैच किया है, तो फिर ये दोनों भी क्या हुए, इक्वल हुए। ओके, और ये जो लाइन है पीसी रे की, ये पीसी तो दोनों में एक ही है, सेम ही है, तो ये भी इक्वल है। तो यहाँ पे एस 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 टेस्ट से साइड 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 इस टेस्ट से ये दोनों जो ट्रायंगल है ये इक्वल हो सकते हैं। अगर ये दोनों ट्रायंगल इक्वल है तो फिर इनके जो, इनको जो एंगल है, ये जो एंगल है ये भी क्या होगा, इक्वल ही होगा, ये कॉन्ग्रेंट ही होगा। तो आपको प्रूव क्या करने के लिए कहा है, वही प्रूव करना है आपको कि ये जो पीसी है, आपको प्रूव क्या करना है, ये पीसी जो रे है ये बाइसेक्ट करता है एंगल पीएमएन P M sorry N P M में ये बाइसेक्ट करता है। और यही हमें प्रूव करने के लिए कहा है। यहाँ पे आपको सॉल्व नहीं करना है, ये दिया है स्टेटमेंट, इसे प्रूव करना है। चलिए यहाँ पे हम फर्स्ट गिवन लिखते हैं। गिवन में हम क्या लिखेंगे, क्या दिया है वो पहले लिखिए। तो क्या दिया है हमें, एक सर्कल दिया है, उसमें सेंटर पॉइंट ओ दिया है। तो हम लिखते हैं in a circle with centre क्या है, ओ, सेंटर ओ दिया। ओके, फिर कॉर्ड दिया है P M and P N, तो फिर यहाँ पे लिखते हैं कॉर्ड पी एम इक्वल दिए हैं दोनों भी chord. Okay, chord P N, ये P M and P N ये दोनों इक्वल दिए हैं। ओके, अभी हमें प्रूव करना है, तो यहाँ पे लिखते हैं टू प्रूव। तो प्रूव क्या करना है, प्रूव करना है, यहाँ पे दिया है लास्ट स्टेटमेंट क्या दिया है, ray P C is a bisect of angle N P M. तो यहाँ पे प्रूव क्या करना है, ray P C is the bisect bisector of angle N P M, bisector of angle N P M. Okay, so यहाँ पे कंस्ट्रक्शन किया हमने, ये लाइन जो है ये एक्स्ट्रा बनाई है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि हमने कंस्ट्रक्ट क्या किया, ज्वाइन किया है। तो यहाँ पे लिखते हैं ज्वाइन, क्या ज्वाइन किया, C M and C N, C M and C N को हमने ज्वाइन किया। अभी हमें प्रूव करना है, तो यहाँ पे लिखते हैं प्रूव। ओके, क्या प्रूव करेंगे, एंगल जो है ये दो एंगल सेम दिखाएँगे हम। ओके, तो कौन कौन से एंगल है, सी पी एम। ओके, तो यहाँ पे लिखते हैं एंगल नहीं, sorry triangle, triangle C P M and triangle कौन सा है, ये C P N, C P N, ये दो ट्रायंगल है। ओके, तो दो ट्रायंगल में क्या क्या सेम है, देखिए उन्होंने पहले ही दिया है कि P M and P N equal है, तो यहाँ पे लिखते हैं P M equal P N, और इस रीजन क्या लिखेंगे, गिवन, क्योंकि गिवन में उन्होंने दिया है कि पी, ये जो कॉर्ड है P M and P N, देखिए यहाँ पे बुक में P M and P N equal है। ओके, नेक्स्ट क्या दिया है, आ, हमने यहाँ पे सी एम कंस्ट्रक्ट किया है ना, कंस्ट्रक्शन में हमने लिखा है कि C M and C N ये इक्वल है। क्यों इक्वल है? तो ये क्या है, रेडियस है, इसे रेडी भी कहा जाता है, रेडी ऑफ सर्कल। एक है, अगर एक ही लाइन है, एक ही रेडियस है तो उसे रेडियस कहते हैं, लेकिन एक से ज़्यादा है तो उसे रेडी कहते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम लिखते हैं C M is equal to C N और यहाँ पे रीजन क्या लिखेंगे, रेडी ऑफ सर्कल। ओके, क्योंकि हमेशा रेडियस ये क्या होते हैं, इक्वल डिस्टेंस पे ही होते हैं, सेंटर से निकलते हैं और सर्कल के एंड तक जाते हैं। ओके, इसीलिए किसी भी सर्कल के रेडियस इक्वल ही होते हैं, इसीलिए सी एम और सी एन ये क्या होंगे, इक्वल होंगे। और फिर थर्ड लाइन क्या है, सी पी। ओके, ये सी पी जो है, ये, ये सी पी ये इक्वल ही होगी क्योंकि ये कॉमन साइड है, दोनों में कॉमन है। तो यहाँ पे लिखते हैं सी पी इक्वल सी पी और रीजन क्या लिखते हैं, कॉमन साइड। कॉमन साइड है इसीलिए दोनों में वो इक्वल होंगी। अभी यहाँ पे तीन चीज़ें सेम है, इसका मतलब ये साइड और ये साइड इक्वल है, ये साइड और ये साइड इक्वल है और ये साइड कॉमन है। इसका मतलब एस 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 टेस्ट से ये जो दोनों ट्रायंगल है वो इक्वल है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं triangle C M P congruent triangle C P N, ये दोनों भी कॉन्ग्रेंट है किस टेस्ट से, S S S test, side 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 test. Okay, हमें पता है कि दोनों भी ट्रायंगल अगर कॉन्ग्रेंट है तो बची हुई सारी चीजें कॉन्ग्रेंट ही होती है। तो इसका मतलब ये जो ट्रायंगल है सी पी एम, इसमें बना हुआ ये एंगल और सी, सी पी एन इसमें बना हुआ ये एंगल, ये दोनों भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो यहाँ पे हम लिखते हैं therefore angle C P M congruent angle C P N. ये सी पी एन मतलब ये एंगल और सी पी एन मतलब ए एंग, ये एंगल। ओके, ये दोनों क्या होंगे, इक्वल ही होंगे। किस टेस्ट से, करस्पॉन्डिंग angle side, uh, corresponding angle congruent test. Okay, इसे क्या कहते हैं? Corresponding C A C T. Okay, यानी करस्पॉन्डिंग एंगल कॉन्ग्रेंट टेस्ट। ये मैंने पिछली बार आपको बताया था कि ये कैसे आता है। ओके, सो इस तरीके से ये जो ट्रायंगल है, अ, दोनों भी ये इक्वल प्रूव हो जाते हैं। अगर ये इक्वल है इसका मतलब रे पीसी जो है ये इस ट्रायंग, अ, एंगल सी पी एन को, ये सी पी एन को क्या करता है, बाइसेक्ट करता है, ये प्रूव हो जाता है। तो यहाँ पे लिखते हैं रे PC is the bisector. ये क्या है, एक बाइसेक्टर है, किसका, एंगल एन पी एम का, और यही हमें प्रूव करना है। तो ये हमारा प्रूव हो जाता है, तो हम क्या लिखेंगे, हैंस प्रूव। ओके, सो इस तरीके से हमारा एक क्वेश्चन थर्ड कंप्लीट होता है और इसी के साथ हमारा practice set 6.2 भी कंप्लीट होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। Okay, thank you.